दुनिया भर में कोरोना वायरस से जुड़ी कई बुरी खबरों के बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल उत्तरी ध्रुव पर आर्कटिक के ऊपर ओजोन लेयर में काफी बड़ा छेद हो गया है। इस मामले पर वैज्ञानिकों का कहना है कि ये छेद करीब 10 लाख वर्ग किलोमीटर का है, लेकिन ये फिर भी अंटार्कटिका के छेद से बहुत छोटा है। ये करीब हर तीन से चार महीने में दो से ढाई करोड़ वर्ग किलोमीटर तक फैल जाता है। जानकारी के अनुसार अंटार्कटिका के ऊपर बने इस नए छेद के बनने का कारण भी वातावरण में हो रहे कई तरह के बदलाव ही हैं। इस समय उत्तरी ध्रुव पर अप्रत्याशित तौर पर अभी तक मौसम पिछले वर्षों के मुकाबले ज़्यादा ठंडा है। इसके चलते दोनों ही ध्रुवों पर सर्दी के मौसम में ओजोन कम हो जाती है। ये छेद ध्रुवों पर बहुत कम तापमान, सूर्य की रोशनी, बहुत बड़े हवा के भंवर और क्लोरोफ्लोरोकार्बन जैसे कई पदार्थों से बनता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ओजोन लेयर में छेद होना काफ़ी चिंता का विषय है। इससे अंटार्कटिका क्षेत्र में काफ़ी गर्मी बढ़ जाएगी। इससे यहाँ की बर्फ़ काफ़ी तेज़ी से पिघलने लगेगी। सिर्फ इतना ही नहीं, यूवी रेज धरती पर सीधे सतह पर पहुंचने लगेगी। इसके चलते इंसानों में स्किन कैंसर जैसी गंभीर बीमारियां हो सकती है। स्किन कैंसर का एक और घातक स्वरूप मेलेनोमा के मामलों में वृद्धि हो सकती है। बता दें कि कोरोना की वजह से लगभग पूरी दुनिया लॉकडाउन है। सड़कों पर भी वाहन नजर नहीं आ रहे, इमारतें बनाने का काम नहीं चल रहा, ना कोई प्रदूषण फैलाने वाला काम हो रहा है। लॉकडाउन की शुरुआत चीन ने की थी, अब पूरी दुनिया कर रही है। जहां इस लॉकडाउन को लोग एक तरफ परेशानी बता रहे हैं, वहीं दूसरी ओर इसका एक बड़ा फायदा देखने को मिल रहा है कि ओजोन लेयर में बना छेद अब भर रहा है। हाल ही में यूनिवर्सिटी ऑफ कोलोराडो बोल्डर के रिसर्चर्स ने पता लगाया कि पृथ्वी के दक्षिणी हिस्से में स्थित अंटार्कटिका के ऊपर बने ओजोन लेयर का छेद अब भर रहा है, क्योंकि चीन की तरफ से जाने वाला प्रदूषण अब उधर नहीं जा रहा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.